नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लगभग 17 या 18 रोजगार मेलों के बारे में बात करेंगे, कहां कहां पर किस किस डिस्ट्रिक्ट में चले हुए हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहे हमारे साथ और सभी रोजगार मेलों की जानकारी आपको विस्तृत देंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, सबसे पहला जो जॉब फेयर है ये आपका आया हुआ है 9 दिसंबर से ये स्टार्ट है और 30 दिसंबर तक ये चलेगा, ठीक है। जो रजिस्ट्रेशन आप करवा सकते हो, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की डेट भी 30 दिसंबर दी हुई है, ठीक। कॉन्टैक्ट पर्सन के बारे में बात करें तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट पर्सन के नाम दिए गए हैं कि आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। साथ में email id दी गई है, फ़ोन नंबर दिया गया है, ठीक है। फ़ोन नंबर भी आप लोग देख सकते हैं। और ये करनाल डिस्ट्रिक्ट का मेला है, ठीक है। District Karnal, tehsil Karnal. Venue will be decided by the employer and same will be the inform to the applicant. तो जो एम्प्लॉयर आते हैं, जो वहाँ पर रोजगार मेले में जो रोजगार देने आते हैं, उनके द्वारा वेन्यू डिसाइड किया जाएगा कहाँ पर ये होगा। लेकिन आप संपर्क कर सकते हो और जानकारी ले सकते हो। ये करनाल का जॉब फेयर रहेगा, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आगे है जो ये है 10 दिसंबर से स्टार्ट है और एंडिंग डेट इसकी है 20 दिसंबर, ठीक है। और रजिस्ट्रेशन आप करवा सकते हो, कट डेट है जो 20 दिसंबर तक है। कॉन्टैक्ट पर्सन की बात करें तो प्रदीप चोपड़ा जी से आप संपर्क कर सकते हो, ठीक है। असिस्टेंट है ये, इनकी डेजिग्नेशन है जो असिस्टेंट एम्प्लॉयमेंट ऑफिसर हैं, ठीक है। और email id दी गई है साथ में, आप ईमेल से संपर्क कर सकते हो। कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है साथ में, मोबाइल नंबर, ठीक है। और ये है पानीपत से, ठीक है। पानीपत का ये मेला है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप अपने employment office में संपर्क कर सकते हो। तो ये हो गया आपका पानीपत डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट, ये जो फेयर स्टार्ट हो रहा है 9 दिसंबर से और एंडिंग डेट इसकी 23 दिसंबर। जो आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो 22 दिसंबर तक। उसके बाद यहाँ पर कॉन्टैक्ट पर्सन है विजेंद्र कुमार जी और यहाँ पर इनकी जो email id दी गई है, ठीक है, डिपार्टमेंट की तरफ से, और कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, फ़ोन नंबर, आप संपर्क कर सकते हो, ज़्यादा जानकारी ले सकते हो। बाकी अगर आप ये ऑफिस में जाकर ज़्यादा जानकारी लोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है, ठीक है, क्योंकि कई बार ज़्यादा बिजी शेड्यूल होने की वजह से हो सकता है कॉन्टैक्ट वगैरह मतलब आपका अच्छे से न हो पाए, ठीक है। ये फतेहाबाद से आपका जो है मेला मतलब सूचना आई हुई है, ठीक है। फतेहाबाद के अंदर ये मेला लगेगा। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं, ये नेक्स्ट कौन सी डिस्ट्रिक्ट है, यमुनानगर, ठीक है। यमुनानगर तहसील जगाधरी के अंदर ये मेला लगेगा। इसकी जो डेट है, स्टार्टिंग डेट दे रखी है इन्होंने नौ दिसंबर, एंडिंग डेट दे रखी है बाईस दिसंबर। रजिस्ट्रेशन आप करवा सकते हो बीस तारीख तक, ठीक है, बाईस सॉरी बीस दिसंबर तक। उसके बाद कॉन्टैक्ट पर्सन दे रखे हैं अरुण कुमार जी हैं, डॉक्टर अरुण कुमार जी, ए ई ओ है ये पोस्ट इनकी, और email id दी हुई है और साथ में कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है, ऑफिस का है शायद ये लग रहा है अलग से, ठीक है, यमुनानगर जगाधरी के अंदर ये रोजगार मेला रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट आइए चलते हैं, नेक्स्ट मेला है आपको पहले बता देते हैं, जगह का नाम ये है रोहतक, ठीक है, रोहतक में है। यहाँ पर आप देख सकते हो नौ दिसंबर से लेकर उनतीस दिसंबर तक। रजिस्ट्रेशन डेट आपकी रहेगी सत्ताईस दिसंबर तक। उसके बाद जो आप संपर्क कर सकते हो, संपर्क सूत्र यहाँ पर दे रखा है ललिता जी, ठीक है। उसके बाद डेजिग्नेशन दे रखी है डीएलओ और email id है, साथ में कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर दिया हुआ है नीचे की तरफ, ठीक है। और ये आपका बताया मैंने रोहतक के अंदर, ठीक है, आप संपर्क कर लीजिए अपने employment office में। इसके बाद आगे चलते हैं, ये जो फेयर रहेगा आठ दिसंबर से पंद्रह दिसंबर तक और रजिस्ट्रेशन की डेट भी यही है और लास्ट डेट सेम है। कॉन्टैक्ट जो पर्सन रहेंगे मोनू कुमार जी क्लर्क हैं, email id दी हुई है, साथ में ऑफिस का फ़ोन नंबर दिया हुआ है, ठीक है। और ये जो आ रहा है डिस्ट्रिक्ट चरखी दादरी बाढड़ा से, ठीक है, बाढड़ा यहाँ पर कोई जगह है, तहसील है यहाँ पर चरखी दादरी में, शायद बाढड़ा बोलते हैं इसको हिंदी में, कई बार न्यूज़पेपर में मैंने देखा, मैं वैसे वास्तव में कभी उधर गया नहीं हूँ वैसे। और इसके बाद नेक्स्ट आते हैं डिस्ट्रिक्ट पर, ये है, ये आया है सिरसा डबवाली से, ठीक है, सिरसा डबवाली से है। और जो डेट दी हुई इन्होंने सात दिसंबर से शुरू है पंद्रह दिसंबर तक। कॉन्टैक्ट पर्सन है यहाँ पर दीपक जी क्लर्क रहेंगे और साथ में एम्प्लॉय जो आईडी दे रखी है, email id है और कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है ऑफिस का, आप संपर्क कर सकते हो। ज़्यादा जानकारी के लिए आप अपने employment office में भी डायरेक्ट मिल सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देखिए, यहाँ पर ऑनलाइन जॉब फेयर है कालांवाली से, ठीक है, तेरह दिसंबर से तेईस दिसंबर तक, लास्ट डेट भी और कट ऑफ डेट भी रजिस्ट्रेशन की। मिस्टर दिनेश कुमार जी से आप संपर्क कर सकते हो, ये भी क्लर्क हैं डेजिग्नेशन से, और email id साथ में कॉन्टैक्ट पर्सन जो है कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है और सिरसा कालांवाली से है ये जॉब फेयर, ठीक है। वेन्यू यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है साथ के अभी के अभी पंचायत घर नियर तहसील, यहाँ पर ये जॉब फेयर ऑर्गेनाइज किया जाएगा, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन में candidate to do must all their original document, यानी कि यहाँ पर आप सीधे अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर पहुँच जाएँ। डेट इन्होंने दी हुई है, जगह इन्होंने दी हुई है, आराम से आप जा सकते हो, कोई परेशानी नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट पर आते हैं, ये है भिवानी लोहारू से, ठीक है। यहाँ पर वेन्यू इन्होंने डिसाइड नहीं किया है। Venue will be decided by employer, तो एम्प्लॉयर के द्वारा डिसाइड किया जाएगा। ऑनलाइन ये मेला है। इसके बाद आप लोग देख लीजिए, आठ दिसंबर से पंद्रह दिसंबर तक रजिस्ट्रेशन की कट डेट भी पंद्रह दिसंबर है। कॉन्टैक्ट पर्सन दिए हुए हैं, रमल जी क्लर्क हैं, email id और कॉन्टैक्ट नंबर नीचे दिया गया है भिवानी लोहारू से, ठीक है जी। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, ये आ गया जींद नरवाना से, ठीक है, जींद नरवाना से हैं और वेन्यू भी इन्होंने बताया है क्या कुछ है। Candidate selection and interview schedule will be decide by employer, employer he decide करेगा इनका भी सिलेक्शन का, इंटरव्यू वगैरह का जो भी शेड्यूल है सारा का सारा। और ये भी रहेगा सात दिसंबर से तेरह दिसंबर तक, कट भी डेट है जो वो भी तेरह दिसंबर है, ठीक है। हसीन जी से संपर्क कर सकते हैं, क्लर्क हैं ये, और ये email id और कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। तो एक और देख लीजिए साथ में सोनीपत से भी एक रोज़गार मेले की जो है अपडेट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है साथ में, मनोज कुमार जी हैं, असिस्टेंट हैं, ठीक है, असिस्टेंट एम्प्लॉयमेंट ऑफिसर सोनीपत, ठीक है। email id और कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर मोबाइल नंबर दिया हुआ है, बहुत अच्छी बात है, आप डायरेक्ट संपर्क कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए अपने employment office में भी संपर्क कीजिए। डेट है छः दिसंबर से पंद्रह दिसंबर, ठीक है, और लगभग ये मान लीजिए बिल्कुल नज़दीक हैं चीज़ें। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, ये आ गया अम्बाला से, ठीक है, अम्बाला से हैं और ममता बुरा जी से आप संपर्क कर सकते हैं, डिविजनल एम्प्लॉयमेंट ऑफिसर हैं ये, और email id दी हुई है साथ में और फ़ोन नंबर दिया गया है ऑफिस का, ठीक है। छः दिसंबर से तीस दिसंबर तक है और जो रजिस्ट्रेशन की डेट है वो अट्ठाईस दिसंबर तक इन्होंने बताया गया है, ठीक है। Job fair for month of December. इसके बाद आते हैं हिसार से, ठीक है, एमसीसी हिसार दिसंबर इक्कीस जो जॉब ड्राइव, ये तीन दिसंबर से अट्ठाईस दिसंबर तक, ठीक है। करमवीर जी से आप संपर्क कर सकते हैं, क्लर्क हैं, email id दी है, साथ में फ़ोन नंबर दिया गया है, आप संपर्क कर लीजिए अगर आप हिसार से हैं तो, ठीक है। हिसार, हिसार तहसील, डिस्ट्रिक्ट हिसार में, ओके। तो एक और देख लीजिए, तो काफ़ी सारे हो गए मेरे ख्याल से, ठीक है। इसके बाद पंचकुला से है ये, तहसील Panchkula, district Panchkula, contact number दिया गया साथ में ऑफिस का, email id बिल्कुल ऐसे ही। ये भी ममता बुरा जी हैं और employment ऑफिसर हैं, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट एम्प्लॉयमेंट ऑफिसर। यहाँ भी एक दिसंबर से पच्चीस दिसंबर तक जो फेयर बताया हुआ है और दिसंबर पच्चीस दो हज़ार इक्कीस तक रजिस्ट्रेशन की डेट है, ठीक है। इसके बाद आइए नेक्स्ट पर, दस दिसंबर से पंद्रह दिसंबर ये चलेगा। पंकज जी से आप संपर्क कर सकते हैं। जगह है भिवानी तोशाम, ठीक है। यहाँ पर फ़ोन नंबर दिया हुआ है, email id दी हुई है। यहाँ पर असिस्टेंट ए ई ओ जो है जिनकी पोस्ट दी हुई है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट वन है, काफ़ी सारे हो गए मेरे ख्याल से। उसके बाद चरखी दादरी, ठीक है, इसको देख लेते हैं। चरखी दादरी में भी है ये, और कॉन्टैक्ट नंबर है, साथ में email id दी हुई है। बात करें आपका जो संपर्क सूत्र है, यहाँ पर सोनम गोयल जी हैं, ओके, डी ई ओ हैं ये। दो दिसंबर से दस दिसंबर और रजिस्ट्रेशन की डेट है वो नौ दिसंबर है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट वन भिवानी से है फिर से, यहाँ पर सोनम गोयल जी तीन से बीस दिसंबर और बारह दिसंबर ये कट है, कट डेट रहेगी, ठीक है। नेक्स्ट वन आते हैं गुरुग्राम। तो गुरुग्राम में जॉब फेयर है, कॉन्टैक्ट नंबर और email id, ठीक है। यहाँ पर रंजीत रावत जी से आप संपर्क कर सकते हैं, जो कॉन्टैक्ट पर्सन दिया हुआ है। और अगर स्टार्टिंग डेट की बात करें तो एक से लेकर बीस तक एंडिंग डेट है, ठीक है, आप संपर्क कर सकते हो। तेरह तक आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो ये टोटल जॉब फेयर थे आप लोगों के लिए, काफ़ी सारे हो गए हैं। ये जो प्रमाणिक न्यूज़ है वो हम कहाँ से उठाई हमने, ये ये मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप डायरेक्ट जाकर भी सर्च कर सकते हो। पहले वाली वीडियो में हमने आप लोगों को बताया भी था, ये आप देख लीजिए। ये आपकी जो है एम्प्लॉयमेंट ऑफिस की जो है वेबसाइट है H R E X dot G O V dot in पर आप जॉब फेयर पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे जॉब फेयर के सेक्शन में आपको ये सारी जानकारी वहाँ पर भी मिल जाएगी। ऑफिशियल वेबसाइट है हरियाणा गवर्नमेंट की, ठीक है। तो काफ़ी सारे हो गए सत्रह अठारह जो जॉब फेयर हैं। हो सकता है कोई एक आधा रिपीट हो गया हो, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा क्योंकि कई सारे इकट्ठा हो गए हैं, ठीक है। फिर भी आप लोगों की जानकारी के लिए हम ये सब लेकर आते रहते हैं समय समय पर। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से related job fair, employment, Saksham Yojana, DC rate job, सभी प्रकार की जानकारी, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.